स्टूडेंट्स वेलकम. आज की वीडियो में हमारा टॉपिक है नाटक शिक्षण। इसमें हम इसका अर्थ और उद्देश्य करेंगे इस वीडियो में। नाटक जनसाधारण की वस्तु है, मीन जनसाधारण मीन जो आम लोग हैं। इसमें लोकहित और लोकरंजन की भावना अधिक होती है। मीन्स ये लोगों की जो भावनाएं बोलो या लोगों के मनोरंजन के लिए या लोगों के हित में होता है। नाटकों में समस्त कलाओं का समावेश होता है, जो सभी कलाएं हैं वो इसमें शामिल होती हैं। यह संस्कृत में कहा गया है। प्राचीन काल से नाटक को महत्व प्राप्त हो चुका है। इसे नाट्यशास्त्र काव्य का अंग माना गया है। काव्य के दो भेद होते हैं, श्रव्य और दृश्य काव्य। श्रव्य जिसको हम सुन सकते हैं, दृश्य जिसको हम देख सकते हैं। श्रव्य काव्य सिर्फ कानों से सुना जाता है। नाटक दृश्य श्रव्य काव्य है, मीन जिसको हम देख भी सकते हैं और साथ साथ सुन भी सकते हैं, जिससे कान और नेत्र को सुख मिलता है। नाटक मूलतः क्या है, अभिनय से युक्त होते हैं, मतलब कि इसमें अभिनय किया जाता है। इसके कारण नाटक में प्रभावोत्पादक शक्ति अपेक्षाकृत होती है। मीन जो नाटक है वो प्रभावशाली हो जाता है, क्योंकि इस, इसको हम देख भी सकते हैं और साथ साथ सुन भी सकते हैं। नाटक की जो उत्पत्ति है, नाटक शब्द की, वो मूल शब्द है जो संस्कृत का नाट्य शब्द नट धातु से बना है। नाटक की उत्पत्ति मूल संस्कृत, जो मूल संस्कृत है, नाट्य शब्द और नट धातु से बना है। नट धातु नेत्र के अर्थ के साथ साथ अभिनय का अर्थ भी समाहित है। नाटक के लिए संस्कृत में रूपक, रूप्य और नाट्य शब्द का प्रयोग मिलता है। भरतमुनि ने नाट्य शब्द को स्पष्ट करते हुए लिखा कि संपूर्ण संसार के भावों का अनुकीर्तनीय ही नाट्य है। मीन्स संपूर्ण संसार के जो भाव हैं वो इसमें शामिल होते हैं, उनका इसमें अनुकरण किया जाता है। अर्थात किसी भी अवस्था में जो अनुकरण है उसको हम क्या कहते हैं, नाटक। यहाँ मानव जीवन में आने वाली संपूर्ण अवस्थाओं के बारे में ये संबंधित होता है। नाटक में कल्पना के स्थान पर वास्तविकता अधिक होती है। वास्तविकता मतलब रियलिटी होती है इसमें, ये काल्पनिकता पर आधारित नहीं होता। ये गद्य, पद अथवा मिश्रित किसी भी रूप में लिखा जा सकता है।
इसमें लोकहित और लोकरंजन की भावना प्रचुर मात्रा में होती है और हितवचनों का प्रत्यक्षीकरण होता है। हितवचनों का प्रत्यक्षीकरण मतलब कि हम इनको प्रत्यक्ष रूप में सामने देख सकते हैं। भिन्न भिन्न रुचि के मनुष्यों को नाटक संतुष्ट करता है। मतलब कि सभी जो लोग होते हैं उनकी रुचि अलग अलग होती है, पर फिर भी जो नाटक है वो सभी लोगों को संतुष्ट करता है। इससे छात्रों के को आचरण और व्यवहार की शिक्षा भी सफलता से दी जाती है। यह दृश्य और श्रव्य साधन होने से छात्रों की शिक्षा प्रभावपूर्ण भी बनाता है। अब हम बात करेंगे नाटक शिक्षण के उद्देश्य। जैसे कि ये साधारण लोगों के लिए नाटक का उद्देश्य क्या है? सिर्फ मनोरंजन ही है। पुराने समय में जब नाटक को खेला जाता था तो सिर्फ लोग अपने, अपना मनोरंजन ही करते थे, इसलिए मनोरंजन ही इसका उद्देश्य था। परंतु शिक्षा की दृष्टि से इसके जो उद्देश्य हैं वो भिन्न भिन्न हैं। पहला है छात्रों के मन में दबी हुई भावनाओं की अभिव्यक्ति के लिए अवसर प्रदान देना, अवसर देना या प्रदान करना। छात्रों के मन में जो दबी हुई भावनाएं होती हैं और उनको हम कैसे निकाल सकते हैं? नाटक से। क्योंकि हम नाटक करवाएंगे, जो बच्चे हैं, विद्यार्थी हैं, उसमें जो अलग-अलग अपना रोल प्ले करेंगे, कोई किसी व्यक्ति का किरदार निभाएगा और कोई किसी का। तो जो उनके मन में दबी हुई भावनाएं होंगी तो वो नाटक के द्वारा बाहर आएंगी। छात्रों को मानव स्वभाव और जीवन की विभिन्न परिस्थितियों के बारे में जानकारी देना, क्योंकि नाटक की सहायता से हम क्या कर सकते हैं कि मानव का स्वभाव कैसा है और अगर जीवन में जो परिस्थितियाँ बदलती हैं तो वो कैसी होती हैं, कैसी हो सकती हैं, तो उस इन बदलती परिस्थितियों में मानव का स्वभाव कैसा हो जाता है। छात्रों को भावानुकूल अनुकरण के लिए प्रेरित करना, क्योंकि जो नाटक है उसमें भाव छुपे हुए होते हैं, तो उसी के अनुसार उनका अनुकरण करने के लिए प्रेरित करना है। कोई गुस्से में बोल रहा है तो बच्चा वैसे ही बोलकर अपना जो डायलॉग है, संवाद है, उसको नाटक में बोलेगा। छात्रों को शब्द सूक्त अनुकरण के लिए प्रेरित करना। और इसमें भी देखो शब्दों की वरतें होती हैं, सूक्ति और अनुकरण। बच्चों को हमने इनके लिए प्रेरित करना है कि आपने अनुकरण करना है। जैसे डायलॉग लिखे गए हैं, जिस फॉर्म में लिखे गए हैं, जैसे कि अभी हम बोल रहे थे कि धीरे धीरे, वो धीरे धीरे बोला, धीरे धीरे आया, तो जब नाटक में ऐसा ही बच्चे को अपना रोल प्ले करना होगा, उसने अच्छे ढंग से अनुकरण करना है और हमने इनके लिए बच्चों को प्रेरित करना है।
छात्रों का मनोरंजन करना और साथ साथ बच्चों को पढ़ाना भी है और साथ साथ मनोरंजन भी करना है, क्योंकि अगर हम अकेला बच्चों को सिर्फ पढ़ाते जाएंगे तो उनका मनोरंजन नहीं होगा, तो जो बच्चे हैं वो पढ़ाई में भी रुचि कम लेते हैं। आगे है छात्रों को अभिनय कला की शिक्षा देना। अभिनय मतलब जो उसमें बच्चे रोल प्ले करते हैं उसकी शिक्षा देना, ताकि को बच्चों को पता चल सके कि किस व्यक्ति का कैसा अभिनय हमने करना है। जैसे कि कोई हम बुज़ुर्ग व्यक्ति की बात करते हैं तो उसका, उसकी आवाज़ अलग सी होगी, किसी बच्चे का अभिनय करना है तो अलग के, कोई औरत है, कोई ऑफिसर है, पढ़ा लिखा है, तो उसके हिसाब से बच्चों को उनकी शिक्षा देने के अभिनय कैसे किया जाता है। उनको भावानुसार उचित स्वर प्रवाह से में पठन करने की कला में निपुण बनाना। अगर हम नाटक को ऐसे ही पढ़ लेते हैं तो वो हमें उतना इंटरेस्टिंग नहीं लगता। अगर हम उसको भाव अनुसार उचित स्वर प्रवाह में पढ़ेंगे तो वो हमें आनंद देता है और हमने बच्चों को इसी कला में निपुण बनाना है। आगे है रंगमंच पर अभिनय द्वारा शुद्ध उच्चारण, प्रभावपूर्ण कथन तथा भाषा एवं प्रयोग की योग्यता का विकास करना। मीन्स रंगमंच जो स्टेज होती है उस पर अभिनय द्वारा बच्चों का उच्चारण भी शुद्ध बनाना है, इसका उद्देश्य है। प्रभावपूर्ण कथन तथा जो भाषा है उसको कैसे प्रयोग में लाना है, इन सभी की योग्यता का विकास करना इसका उद्देश्य है। निरीक्षण एवं कल्पना, बोध एवं विवेचना और शक्तियों का विकास करना। अपने बच्चों को इस योग्य भी बनाना है कि वो किसी भी नाटक का निरीक्षण कर सकें, उसके बारे में कल्पना कर सकें, उसका बोध मतलब उसका ज्ञान हो उनको, विवेचना कर सके उसकी विवेचना में उसकी, उसके अच्छे गुण और उसमें जो कमियां वो सभी आएगा। इन शक्तियों का विकास करना भी इसका एक उद्देश्य है। साहित्यिक, कलात्मक एवं सृजनात्मक वृत्तियों का विकास करना। हमने बच्चों के इसकी सहायता से साहित्य के साथ संबंधित कला और जो सृजनात्मक वृत्तियां हैं उनका विकास भी करना है। डियर स्टूडेंट्स, इसी वीडियो में इतना ही और इससे आगे वाली वीडियो में हम बात करेंगे नाटक शिक्षण की विधियां कौन-कौन सी हैं। Thanks for watching.